हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है आबिदे के and वेललकम टू टेक्सोर ओके क्या आप अपने सैंसंग एसी में फैन कि स्पीर बढलाना चाहते हैं? क्या आप जाना चाहते हैं? एसी में फैन की स्पीर कैसे बढ़ा हैं? विडियो ध्यान से देखते रहिए देखिए ये जो option होता है ये AC का fan का option होता है यानि AC की fan कितना speed में start है चालू है तो fan की speed बढ़ाने के लिए आप ये fan के button को दबाना है अब मेरी AC on है जैसे ही मैं इस button को दबाता हूँ तो आप जो एक line है इस पे ध्यान देना ठीक है तो यहाँ पर मैं button दबाता हूँ तो देखिए दो हो गई है line तो fan की speed थोड़ी सी तेज हो गई है एक और बार press करूँगा तो फिर और बढ़ गई है एक और बार press करूँगा तो ये full speed हो गई है अब आप background में सुनेंगे आपको थोड़ा सा fan की आवाज आ रही होगी जो AC की है ध्यान से सुनिए ठीक है तो आपको sound आ रहा होगा ये AC का fan का sound है अब मैं इसे वापस से बिल्कुल slow कर दूँगा या दबा के एक डंडी पे रखूगा तो ये slow हो जाएगी ठीक है आप चाहें तो इसे auto पे भी रख सकते हैं दबाते जाएं दबाते जाएं दबाते जाएं फुल होगा उसके बाद एक और बार दबाएं तो ये auto पे select हो जाएगा यानि अपने आप room के temperature के हिसाब से आपका fan speed में रहेगा बट मैं आपको recommend करूँगा आप one पे रखिए अगर जादा आपको noise नहीं चाहिए तो उमीद करता हूँ आप समझ गया होंगी वीडियो पसंद आई हो तो टेक्सोर को subscribe जरूर कर दे